तो गाइज़ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप अगर अपनी email id भूल जाते हो तो आप उसे कैसे फाइंड करोगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। कभी-कभी होता है कि आप अगर अपने email id का password भूल जाते हो तो password को बनाने के लिए हम forget password करके उस password को क्रिएट कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे सवाल है कि अगर आप अपनी email id को भूल जाते हो तो उस email id को हम कैसे फाइंड करेंगे। उसके लिए आपके पास दो चीज़ें होना ज़रूरी है। पहला तो Mobile number, जिस Mobile number से आपने email id क्रिएट किया होगा, जब भी आपने अगर फर्स्ट टाइम email id बनाया होगा और उसमें जो भी आपने Mobile number डाला होगा उस Mobile number की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपके पास वो Mobile number नहीं है तो फिर उस जगह पे आपको एक recovery email ID, जब भी आपने email id बनाया होगा तो वहाँ पे एक recovery email ID भी डालना होता है, जो कि उस ईमेल की आवश्यकता होगी। उसके थ्रू ही आप अपने जो भी एग्जिस्टिंग आपका email id होगा उस email id को फाइंड कर सकते हो। हालांकि ये भी हो सकता है कि आपने अगर एक नंबर से कितने email id बना रखा है वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ रंजन और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel ranjan sharma technical. तो जैसा कि सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप या तो फिर आप चाहते हो अगर अपने मोबाइल से भी email id को पता करने के लिए तो आप मोबाइल से भी कर सकते हो। तो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ लैपटॉप पे करके। सबसे पहले आपको इंटरनेट में जाना होगा और यहाँ पे गूगल में आपको टाइप करना होगा जीमेल। इसके बाद आपका जो है यहाँ पे गूगल अकाउंट्स साइन इन करके एक ऑप्शन आएगा, इस वाले पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, यूज़ योर गूगल अकाउंट। बट यहाँ पे आपको जो भी आपने अगर पहले से email id लॉगिन किया होगा उसको आपको लॉग आउट कर देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे फॉरगेट ईमेल पे क्लिक करना होगा। फॉरगेट ईमेल पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे एंटर करना होगा अपना Mobile number या तो फिर recovery email ID, जो कि यहाँ पे लिख रहा है इंटर योर फ़ोन नंबर और recovery ईमेल, दोनों में से किसी एक को आपको एंटर करना होगा। तो आपके पास जो भी होगा उसको आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। तो मैं अभी फ़िलहाल अपने Mobile number से करता हूँ। मैंने यहाँ पे अपना Mobile number एंटर कर दिया। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद पे आपने अपनी आईडी जिस भी नाम से बना रखा होगा, सपोज़ कि मेरा नाम रंजन शर्मा है, मैंने अपनी email id को रंजन शर्मा का नाम से बना रखा है। इसी प्रकार से एग्जांपल में आपका अगर नाम राहुल कुमार है तो आपने राहुल एन कुमार के नाम से बना रखा है, तो यहाँ फर्स्ट नेम में आपको नाम डालना होगा। तो जैसे मैंने अपना नाम डाल दिया रंजन और लास्ट नेम में शर्मा। इस प्रकार से एंटर करने के बाद पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद पे आपके पास जो भी Mobile number या email id जिसके थ्रू भी आप कर रहे होंगे वहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ सेंड पे क्लिक करना होगा। सेंड पे क्लिक करने के बाद पे एक जो है कोड आपको प्रोवाइड होगा, उसको यहाँ पे एंटर करना होगा। जैसे मेरे पास कोड यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि seven five double seven zero five, seven five double seven zero five.
इस वाले नंबर को एंटर करने के बाद पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद पे ही आपका, जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हो, यहाँ पे जितने भी आपके उस Mobile number से या जो भी आपने recovery email ID डाला होगा उस email ID से और जिस भी नाम से आपने सर्च किया होगा email ID, वो सारे आईडी यहाँ पे आपको दिखाई देगा। जैसे आप देख सकते हो मेरे Mobile number से एक, दो और एक तीन, तीन email ID क्रिएट हुआ है, यानी कि मैंने अपने नंबर से और अपने नाम से तीन आईडी यहाँ पे क्रिएट कर रखा है। तो अब इस प्रकार से आप अपनी email ID को यहाँ से भी लॉगिन कर सकते हो। जैसे कि हमें अपनी email ID को लॉगिन करना है, जिस भी email ID को आपको लॉगिन करना होगा उस email ID पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे आपको password को एंटर करना होगा। अब सवाल यहाँ पे आता है कि पहले की email ID आप अगर भूल गए हो और आपको अगर email ID पता चल गया पर उसका password कैसे पता करें, password भी भूल गए, तो अगर आप सभी को अगर पता है कि password को कैसे चेंज किया जाता है, हम forget password कैसे करते हैं, तो बहुत अच्छा है। और नहीं पता है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो किस किस को password चेंज करना नहीं आता है, उस टॉपिक पर मैं अगला वीडियो बना करके लाऊंगा। तो इस प्रकार से ही आप अपने email ID को भी पता कर सकते हो। तो अगर आपको इस वीडियो से आपकी email ID को पता करने में अगर आपको हेल्प मिला तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें और अगर कोई भी समस्या हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो। तो मिलते हैं इसी प्रकार के किसी नए टॉपिक के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।